गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों, आज हम करेंगे वर्कशीट नंबर 80, सब्जेक्ट का आपका सामाजिक विज्ञान इतिहास। क्लास है आपकी टेंथ और डेट है चार फरवरी। आज की वर्कशीट भी बहुत इंपॉर्टेंट वर्कशीट है। इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि महात्मा गांधी जी से रिलेटेड जो उन्होंने कुछ आंदोलन, कुछ सत्याग्रह आरंभ किए थे वो दिए गए हैं और हमें अपने मानचित्र में मैप पर बताना है, ठीक है, उन स्थलों को दर्शाना है। तो देख लेते हैं क्या क्या दिया गया है। सबसे पहले दिया गया है वह स्थान जहां महात्मा गांधी ने नील कृषि के विरुद्ध आंदोलन किया था। तो कहाँ किया था आपको पता होना चाहिए, क्योंकि अब आपकी एग्ज़ाम की डेट भी आ गई है, डेट नहीं मतलब डेट शीट भी आ गई है, क्या पूरा एग्ज़ाम का जो कार्यक्रम है वो जारी हो गया है, कब कब आपके एग्ज़ाम होने हैं। तो इसलिए अब तो आपको केवल फाइनल तैयारी करनी है अपने एग्ज़ाम की, अगर बहुत अच्छे नंबर से पास होना है तो। दूसरा है वह स्थान जहां महात्मा गांधी ने कृषक सत्याग्रह आरंभ किया था। यह कहाँ किया था? केवल यही पता नहीं होना चाहिए कहाँ किया था, यह भी पता होना चाहिए कि कब किया था, कौन से सन में किया था, ठीक है, क्योंकि महात्मा गांधी जी से रिलेटेड जो ये आंदोलन है यहाँ से क्वेश्चन बहुत ज़्यादा आने के चांसेस रहते हैं। थर्ड है हमारा वह स्थान जहाँ महात्मा गांधी ने सविनय अवज्ञा आंदोलन आरंभ किया था। तो एक बार हम देख लेते हैं कि कब किया था और कहाँ किया था, ये सब देख लेते हैं, उसके बाद हम मैप में भी इन्हें दर्शाएंगे। सबसे पहले हमारा वह स्थान जहां महात्मा गांधी ने नील कृषि के विरुद्ध आंदोलन किया था, तो ये किया था चंपारण में। चंपारण कहाँ है? बिहार में। चंपारण में, ये बिहार में है। वो कब किया था? ये 1917 में किया था। तो आपको याद कर लेना है और कहीं पर लिख भी लेना है। नेक्स्ट है हमारा सेकंड, वह स्थान जहां महात्मा गांधी ने कृषक सत्याग्रह आरंभ किया था, तो ये किया था खेड़ा जिला में। खेड़ा जिला कहाँ है? गुजरात में है ये। और ये कब किया था? ये किया था 1918 में। आपको इसका ईयर भी पता होना चाहिए, बहुत ज़रूरी है। नेक्स्ट है हमारा जो थर्ड दिया गया है वो है वह स्थान जहां महात्मा गांधी ने सविनय अवज्ञा आंदोलन आरंभ किया था। ये किया था दांडी में। दांडी कहाँ है? दांडी भी गुजरात में है। और ये कब किया था? 1930 में, ठीक है। नील सत्याग्रह चंपारण में, चंपारण बिहार में है, 1917 में किया था। उसके बाद है कृषक सत्याग्रह, ये खेड़ा जिला में किया था गुजरात में 1918 में। तीसरा है सविनय अवज्ञा आंदोलन, ये किया था दांडी में, दांडी है गुजरात में 1930 में। तो अब एक बार हम इन्हें मैप में लोकेट कर लेते हैं, मैप में दर्शा देते हैं कहाँ पर है कहाँ पर नहीं। ये हमारे प्यारे भारत का मैप है। आपको भारत का मैप अच्छे से समझ में आना चाहिए कि कौन सा जो प्रदेश है वो कहाँ पर है, उसकी बाउंड्री कहाँ पर है। सबसे पहला था हमारा नील सत्याग्रह। नील सत्याग्रह कहाँ हुआ था? ये हुआ था बिहार में। तो बिहार कहाँ पर पड़ता है? बिहार है ये, ठीक है। बिहार की बाउंड्री ये है, आपको पता होना चाहिए। ये जो है ये उत्तर प्रदेश है, उत्तर प्रदेश से लगता हुआ ये बिहार है। तो बिहार में चंपारण में, चंपारण जो है बिहार में इधर पड़ता है ऊपर, ठीक है, यानी उत्तर पश्चिम उत्तर में पड़ता है चंपारण। तो यहाँ आप यहाँ पर लिख दोगे, इस तरीके से इसे लोकेट कर दोगे चंपारण को।
सेकंड क्वेश्चन था हमारा, क्या कृषक आंदोलन कहाँ पर, कृषक सत्याग्रह कहाँ आरंभ किया था? यह किया था खेड़ा में, गुजरात में। तो गुजरात है यहाँ पर, गुजरात की ये वाली बाउंड्री लाइन है। अब ये जो लाइन जा रही है ये गुजरात की है। खेड़ा है, खेड़ा आप यहाँ लोकेट कर देंगे। ये कब किया था? 1918 में, मैंने भी आपको बताया था, वो भी आपको पता होना चाहिए। थर्ड है सविनय अवज्ञा आंदोलन, तो ये भी गुजरात में किया था। गुजरात की आपको बाउंड्री लाइन मैंने बताई थी, यहीं पर है। और ये कहाँ किया था? दांडी में। और कब किया था? 1930 में, आपको यह भी पता होना चाहिए, ठीक है। दांडी 1930 में, खेड़ा 1918 में, और ये चंपारण जो था 1917 में, मैंने आपको शुरू में ही बताया था। आपको इनका ईयर भी पता होना चाहिए, बहुत ज़रूरी है। तो आज की वर्कशीट थी जो हमने डिस्कस की, आपको कैसी लगी comment करके ज़रूर बताना। अगर अगर अच्छी लगी तो लाइक करना, शेयर करना और comment भी करना। Thank you, thanks a lot.